Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे EUROPEAN CRICKET LEAGUE T10 की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से बी जोरवी का वर्सेस रॉयल टाइगर के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है। और Pitch Report के बारे में बात कर लेंगे, प्लस लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेंगे एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी, पूरी शिद्दत के साथ की, अ, कवर की जाएगी, प्लस आपको टीम भी मिलती रहेगी। और फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ जाना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया हुआ है। बात करें इस मैच की तो ये मैच, अ, दोपहर में तीन बजकर तीस मिनट पर कर्टमा ओवल मलंग स्पेन में शुरू होगा। बाकी Pitch Report की बात करें तो न्यूट्रल और बैलेंस रहेगा, अ, दोनों को हेल्प मिल सकती है यहाँ पर, अ, क्योंकि यार आर्टिफिशियल पिच है और यहाँ पर देखो, अ, जो भी बैट्समैन अच्छा करेगा वो ही करने वाला है, रन बनाने वाला है, और जो बॉलर्स भी जो भी अच्छा करेगा, क्योंकि पिच सपाट रहने वाली है, दोनों को यहाँ पर हेल्प मिल सकती है। बाकी एवरेज स्कोर की बात करूँ तो 110 या 120 के आसपास आपको रन बनता हुआ दिखाई दे सकता है। अ, तो बात करें यहाँ से टीम बी जोरविका की, तो कमर एजाज आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। छः मैच खेले जहाँ पर 99 रन किए हुए, एक विकेट भी निकाले हुए टी ट्वेंटी के अंदर। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं, तो, अ, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, ओके ओके पिक रहेंगे। यहाँ से बात करूँ अयाज भट्टी की, तो दो मैच के अंदर 64 रन किए हुए टी ट्वेंटी के अंदर, दो ही मैच खेले अभी तक जहाँ पर, अ, 64 रन किए हुए हैं, अच्छी चॉइस हो सकते हैं यहाँ पर। अ, बात करूँ यहाँ से उस्मान हैदर, जो कि राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं और विकेट कीपिंग सेक्शन में दिख सकते हैं आपको पांच मैचेस के अंदर 83 रन किए हुए टी ट्वेंटी के अंदर, अच्छी पिक हो सकती है यहाँ से उस्मान हैदर। और वैसे भी विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको एक अच्छी चॉइस मिलने वाली है यहाँ से उस्मान हैदर के रूप में, अ, तो हमें उनको लेके जा सकते हैं। बात करें यहाँ से वसीम अब्बास की, 24 मैच खेले जहाँ पर 134 रन किए हुए, 25 विकेट भी निकाले हुए हैं, अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ से कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप भी आप दे सकते हो। अ, वसीम अब्बास को एक अच्छी पिक हो सकती है टी ट्वेंटी के अंदर, अ, रिकॉर्ड्स अच्छे खासे उनके हैं। बाकी यहाँ से उस्मान आरिफ की बात करें तो 4 मैचेस खेले जहाँ पर 49 रन किए हुए, 3 विकेट निकाले हुए। अ, टी ट्वेंटी की बात करें तो 8 ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई है। अ, मोहम्मद इमरान जो कि राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। 6 मैचेस खेले जहाँ पर 50 रन किए हुए, 7 विकेट निकाले हुए, 17 ओवर्स की गेंदबाजी की हुई। तो आपको हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करते हुए नजर आएंगे यहाँ से मोहम्मद इमरान, तो इनके पास विकेट लेने का चांसेस रहता है। बाकी यहाँ से मोहम्मद अफजल की बात करूँ तो 14 मैचेस खेले जहाँ पर 25 रन किए, 3 विकेट निकाले, तो ये ओके ओके पिक रहेंगे। लेकिन इनके जो आंकड़े हैं ना वो टी टेन के आंकड़े हैं, तो च-, 14 मैच खेल चुके जहाँ पर 3 विकेट निकाले हुए। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। बात करें यहाँ से सुफियान सलीम की, तो टीम की कैप्टनशिप करवा सकते हैं। अ, अभी तक 177 टी ट्वेंटी मैचेस खेले जहाँ पर 5055 रन है, आंकड़े बोल रहे हैं उनके 33 के एवरेज है टी ट्वेंटी के अंदर, और टी ट्वेंटी के अंदर 33 की एवरेज यानी कि बहुत ही अच्छी एवरेज मानी जाती है। प्लस साथ में आप विकेट भी देख सकते हो, 224 विकेट निकाले हुए हैं। मैंने यहाँ पर 8 नंबर पर इनको मेंशन किया हुआ है, लेकिन ये आपको 5 पे या छठे नंबर पर भी बैटिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। हो सकता है टी टेन है, कुछ भी हो सकता है, ओपनिंग भी करवा सकते हैं यहाँ से सुफियान सलीम, तो अच्छी पिक हो सकती है। एज अ प्लेयर हम लेके जा सकते हैं, इवन कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप भी उनको देना चाहो तो कोई बुरी बात नहीं होने वाली है, एक अच्छी पिक हो सकती है। यहाँ से बात करूँ एहसानुल्लाह की, नौ मैच खेले जहाँ पर नौ रन है, एक विकेट निकाले हुए, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm medium fast गेंदबाजी करवाते हुए नजर आएंगे आपको। बाकी बात करें यहाँ से खुर्रम शहजाद की, 161 मैचेस के अंदर अठारह सौ बहत्तर रन है, 19.50 की एवरेज से 192 रन भी किए हुए हैं। तो ये भी आपको बॉलिंग से और बैटिंग से दोनों ही से अच्छा करता हुआ नजर आएंगे। प्लस टी ट्वेंटी के उनके आंकड़े हैं, लेकिन बैटिंग से ज़्यादा हम लोग उनके ऊपर बॉलिंग से एक्सेप्टेशन रख सकते हैं। हर एक मैच के अंदर आपको एक दो विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है यहाँ से Khurram Shahzad. Right handed batting करवा लेता है, plus right arm medium fast गेंदबाजी करता हुआ नजर आ जाएगा आपको। बाकी बात करूँ यहाँ से फ़र्क रसूल की, राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे plus right arm medium fast गेंदबाजी करवाएंगे। छः मैचेस खेले जहाँ पर पाँच विकेट निकाले हुए, सोलह ओवर्स की गेंदबाजी की। हर एक मैच में लगभग आपको पूरी ओवर्स करते हुए नजर आ सकते हैं। टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड्स उनके बोल रहे हैं कि छः मैच के अंदर पाँच विकेट है। बाकी बेंच की बात करूँ तो जहीर अब्बास आपको बेंच पे दिख सकते हैं, लेकिन आपको खेलते हुए भी नजर आ सकते हैं यहाँ से। आ, हो सकता है एहसानुल्लाह की जगह पर आपको जाहिद अशरफ खेलते हुए नजर आ जाए, तो इनको मैं नोटिस करके चलना है। एक सौ उनतीस मैच खेले जहाँ पर 169 विकेट्स हैं उनके खाते में। टी ट्वेंटी के आंकड़े उनके बोल रहे हैं। बैटिंग से कोई भी ज़्यादा एक्सेप्टेशन नहीं रखेंगे, लेकिन जब भी खेलेंगे आपको एक दो विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं यहाँ से जाहिद अशरफ, तो यहाँ से एक अच्छी पिक हो सकती है। बाकी वाहिद अंजुम की बात करें तो एक सौ इकहत्तर मैच खेले जहाँ पर चार हज़ार चार सौ उन्नीस रन है, अट्ठाईस के एवरेज से रन किए हुए हैं। बाकी अड़तीस विकेट भी निकाले, तो ओके ओके पिक रहेंगे। एक बात करूँ यहाँ से रॉयल टाइगर्स की, तो ये दोनों ही टीम के जो रॉयल टाइगर्स जो टीम है थोड़ी सी मजबूत टीम मानी जाएगी, क्योंकि इनके अंदर जो प्लेयर्स है वो इंटरनेशनल प्लेयर है। हंगरी हंगरी करके एक कंट्री है, वहाँ के ही सारे प्लेयर्स वहाँ के उनकी इंटरनेशनल टीम के तरफ से खेलते हैं, तो एक अच्छी पिक हो सकती है यहाँ से। सारे प्लेयर्स हैं यहाँ के जो भी है, ये थोड़े से अनुभवी है, तो वो यहाँ से रॉयल टाइगर्स थोड़ी सी मजबूत नज़र आ रही है टीम, और हमें जो भी फोकस करना है यहाँ से रॉयल टाइगर्स पर फोकस करके चल सकते हैं। बाकी बात करें यहाँ से जिसान कुकी खेल की, तो ये हमारे सीधे कैप्टनशिप के लिए सीधी चॉइस होने वाले, काफ़ी तगड़ी बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस ओवर से भी काफ़ी अच्छे रन भी करवा लेंगे। चौदह मैचेस खेले जहाँ पर चार सौ इकहत्तर रन किए, ग्यारह विकेट निकाले हुए, बाईस ओवर्स, यानी कि हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करवाएंगे। प्लस बैटिंग की बात करूँ तो बस तगड़ा मारता है बंदा, ओपनिंग ही करवाएगा और टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाएगा। आपको अच्छा स्कोर भी करता हुआ नजर आ सकता है, लंबे छक्के मार सकता है, प्रोफेशनल प्लेयर्स हैं, क्योंकि ऐसे भी T T T ten T ten के अंदर कैसे प्लेयर्स आते हैं आपको मालूम ही होगा, लेकिन ये जो प्लेयर है प्रोफेशनल प्लेयर और आपको अच्छा करता हुआ नजर आ सकता है। बाकी ऐसे बात करूँ जहीर सैफ़ी की, तो नौ मैचेस खेला जहाँ पर 240 रन की और राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है, प्लस अच्छी पिक रहेगा यहाँ से जहीर सैफ़ी। नौ मैचेस के अंदर 240 रन काफ़ी बड़े होते हैं और आपको हर एक मैच में लगभग अच्छा बैटिंग करता हुआ नजर आ सकता है। बात करें यहाँ से खैबर दिलदार की, ओके ओके पिक रहेंगे, तेरह मैचेस के अंदर 201 रन है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है अभी तक, राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे। यहाँ से बात करूँ मार्क आहूजा, तो इनका भी कुछ खास आंकड़ा नहीं बोल रहा है, दस मैचेस के अंदर एक सौ उनचालीस रन है, लेकिन टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाए तो इसके लिए थोड़े से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी राइट हैंडेड बैटिंग करवाते हुए दिखेंगे आपको। यहाँ से बात करूँ हर्ष मध्यान की, राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे प्लस ऑफ स्पिन गेंदबाजी करवाएंगे। चौदह मैचेस खेले जहाँ पर सात विकेट निकाले हुए, पच्चीस ओवर्स किए। हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करवाएगा। प्लस इसमें इनमें क्या है ना, मिडल ओवर्स के अंदर आएंगे तो एक आधी विकेट लेने का चांसेस रहता है इनके ऊपर, क्योंकि स्पिन यहाँ से जो अगर पिच को थोड़ी सी मूवमेंट मिलती है तो आपको एक दो विकेट निकाल के दे सकते हैं यहाँ से हर्ष मध्यान। तो एक अच्छी पिक हो सकती है। एज ए प्लेयर हम लोग हमारी टीम में उनको लेके जाने वाले हैं। बाकी बात करें यहाँ से अभिषेक खेतरपल, राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे plus right arm medium fast गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। दस मैचेस खेले जहाँ पर सेवेंटी नाइन रन है और चौदह विकेट्स है। हर एक मैच में लगभग आपको पूरी ओवर्स करता हुआ नजर आएगा। प्लस बैटिंग से भी जब भी मौका मिलेगा ना तब अच्छा खासा रन करके करके भी दे सकता है। तो यहाँ से अच्छी चॉइस हो सकता है अभिषेक खेतरपाल। बात करें यहाँ से सुफियान मोहम्मद की, राइट हैंड एंड बैटिंग कराएंगे प्लस चार मैचेस खेले जहाँ पर तेरह रन का ही स्कोर किया हुआ है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहेगा, ओके ओके पिक रहेगा। तो स्मॉल लीग में तो मैं ज़्यादा प्रीफर नहीं करता, थोड़ा सा रिस्क लेना चाहो तो उनको ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो। बाकी विघ्नेश वरण जयारमन की बात करें तो दस मैच के अंदर दस विकेट है। ओवर्स की बात करें तो पंद्रह ओवर्स की गेंदबाजी की हुई, पंद्रह रन भी किए हुए, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं यहाँ से विघ्नेश वरण जयारमन। काफ़ी सुंदर नाम है, काफ़ी लंबा नाम है। बात करूँ यहाँ से अकरमुल्ला मलिक ज़्यादा राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। ग्यारह मैचेस के अंदर नौ रन है, सॉरी नौ ओवर्स की गेंदबाजी की है, चार विकेट लिए हुए, तो ओके ओके पिक रहेंगे, इतने कुछ खास नहीं है, ज़्यादा प्रीफर नहीं करूंगा मैं इनको स्मॉल लीग के अंदर, ग्रैंड लीग में लेना चाहो तो इसके प्लेयर तौर पर ले सकते हो। बाकी यहाँ से बात करूँ अभितेश प्रसाद प्रसार की, तो राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे plus right arm medium fast गेंदबाजी करवाएंगे। तो ये बंदा आपको डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी करता हुआ नजर आ सकता है। नौ मैचेस के अंदर आठ विकेट है। ओवर्स की बात करें तो बारह ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई है और यहाँ से आठ विकेट भी निकाली हुई है। तो हर एक मैच में लगभग अच्छा परफॉर्मेंस करता हुआ नजर आ सकता है। बात करें यहाँ से ऋतुराज सावंत की, तो राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। ये बंदा आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करता हुआ नजर आएगा। राइट हैंडेड बैटिंग करवा, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेता है। सात मैचेस के अंदर आठ विकेट है, दस ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है। एक अच्छी पिक हो सकता है यहाँ से ऋतुराज सावंत, हमें उनको हमारी टीम में लेके जाना है। एज अ प्लेयर मैं उनको मेरी टीम में लेके जाने वाला हूँ। बाकी बेंच की बात करें तो वेंकटा नारसिम्हान, क्या नरसिम्हन ऑफ स्पिनर गेंदबाज है। दो मैचेस खेले जहाँ पर एक विकेट निकाले, दो ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई है, तो ये भी ओके ओके पिक रहेंगे। बाकी बात करें यहाँ से अभिषेक आहूजा है, अहमद खान है, यहाँ से शुभम धारी, अनुज खन्ना, तो इनके स्टेट्स अभी तक मिले नहीं है, लेकिन जैसे ही मिलते हैं आपको इनके स्टेट्स टेलीग्राम में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। लिंक वर्क ना करें तो टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा चैनल मिल जाएगा, तो सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। तो चलिए अभी फैंटासी टीम के तरफ नज़र डाल लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग अवॉइड करके जा सकते हैं। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी झलक एक और दे दूँ, ये एक दो प्लेयर जो मैं बोलता हूँ वो आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज कर सकते हो। यहाँ से सुफियान सलीम को पिक कर सकते हो, अच्छी पिक है, यहाँ से इनको लेके जा सकते हो। खुर्रम शहजाद एक अच्छी पिक है। और यहाँ से बेंच की मैंने बात की तो यहाँ से जाहिद अशरफ को लेके जा सकते हो। ये जो कुछ प्लेयर्स है ग्रैंड लीग के लिए मैंने पिक किया हुआ, बाकी अभी जो टीम बनाऊंगा मैं स्मॉल लीग के लिए बनाऊंगा। तो चलिए अभी स्मॉल लीग की एक बार टीम देख लेते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैंने उस्मान हैदर को पिक किया है, काफ़ी अच्छी बैटिंग एवरेज है और उसके लिए मैंने उनको पिक किया हुआ है। बाकी यहाँ से बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो डी क्यू एजाज है जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग कराएंगे। यहाँ से एम मध्यान बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा कर सकते हैं और यहाँ से एस जहीर को पिक किया है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो जैद खान है जो कि वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। एज ए प्लेयर तो लेके जा रहा हूँ, लेकिन इनको सीधा कैप्टनशिप करने वाला हूँ, काफ़ी अच्छी पिक होने वाला है। यहाँ से बात करूँ डब्ल्यू अब्बास की तो ये भी अच्छी पिक है। यहाँ से जया रमन को पिक किया है, यहाँ से मैंने एम उस्मान आरिफ को पिक किया है। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से खेतरमल को लिया हुआ है, यहाँ से आर सावंत और यहाँ से एफ रसूल को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी अच्छी पिक हो सकते हैं और बाकी के सारे ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हुए हैं, इनको मत छोड़िएगा। <laughs> स्मॉल लीग में मेरी अभी भी इच्छा है, मैं ज़्यादातर देखो अभी लाइनअप में अगर दिखे तो मैं इनको पिक कर भी सकता हूँ। तो कुछ इस तरह से मेरी टीम हो सकती है कि कैप्टनशिप मैं दूंगा यहाँ से जेड खान हमारे कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन हमारे रहेंगे डब्ल्यू अब्बास। तो कुछ इस तरह से टीम हो सकती है। बाकी कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के सारे ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए और इसमें भी बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है ऑलरेडी तो मैंने बता दिया हो। तो यहाँ पर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, एक बार वापस बोलना पड़ रहा है क्योंकि यार ये जो मैचेस है सारी कवर किए, कवर करने वाले हम लोग और काफ़ी अच्छी विनिंग हो सकती है आपकी। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाकी जय हिंद, जय भारत, बाय, धन्यवाद।